हेलो लिसनर्स, आज के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे अपनी फाइल को सेव एज अ वेब में कैसे करेंगे। मीन्स that ये हमारे पास एक फाइल है, हमने इसको एज अ वेब में सेव करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फाइल मेनू में आएंगे, यहाँ से हम क्लिक करेंगे सेव फॉर द वेब। जैसे हम सेव फॉर वेब के ऊपर क्लिक करेंगे, हमें यहाँ पर इस तरीके का हमें प्रीव्यू शो हो जाता है हमारी फाइल का। अगर आप ओरिजिनल पे क्लिक करोगे तो ये हमें ओरिजिनल दिखाएगा, यहाँ पे ऑप्टिमाइज पे करोगे तो ये हमें ऑप्टिमाइज दिखाएगा, टू अप में करोगे तो आप देख सकते हो कि ये हमें दो हिस्सों में हमारी फाइल को शो कर रहा है। मीन्स एक हमें शो कर रहा है ओरिजिनल और एक हमें शो करता है ऑप्टिमाइज। ये आप इन तीनों में से यहाँ से कोई भी ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद आप ये अभी राइट हैंड साइड पे आओगे, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिलती हैं। अगर आप इन ऑप्शंस को कुछ चेंजेस करना चाहते हो आप वो चेंजेस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं जेपीजी। एक बात और बताना चाहूंगी, जेपीजी सिलेक्ट करने से पहले यहाँ पर हमारे पास जो भी कॉम्प्लेक्स इफेक्ट्स होते हैं जो कि डील करते हैं, फॉर एग्जांपल हमने ग्रेडियंट यूज़ किया हुआ है या कोई ड्रॉप शेडो यूज़ किया हुआ है, तो उसके लिए हम चूज़ करते हैं या तो जेपीजी फाइल को करते हैं या हम पीएनजी फाइल्स को। हम यहाँ पे जेपीजी को लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर ये जेपीजी में कन्वर्ट हो चुकी है। नेक्स्ट ऑप्शन आती है हमारे पास क्वालिटी। क्वालिटी में अगर आप देखेंगे यहाँ पे हमें स्लाइडर बार शो कर देता है। यहाँ से आप अपनी क्वालिटी किसी भी तरीके से मिनिमाइज या मैक्सिमम, ये आप देख सकते हैं आपको ये किस तरीके की क्वालिटी शो कर देता है। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कर देते हो तो ये हमारी हंड्रेड परसेंट आएगी, बट यहाँ से ये हमारा साइज उसी अकॉर्डिंगली इंक्रीज और डिक्रीज करता जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन आती है हमारे पास मैक्सिमम। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमें ऑप्शन आते हैं low, medium, high, very high and maximum. एक बात और बताना चाहूंगी, यहाँ पर जैसे आप लो के ऊपर क्लिक करते हो, यहाँ पर ये देखिए देख सकते हो आपको यहाँ पर इसकी लो क्वांटिटी शो हो रही है और यहाँ पर क्वांटिटी जो शो कर रही है वो हो रही है टेन परसेंट। मीन्स अगर आप यहाँ से मीडियम लेते हो तो ये हो जाएगा थर्टी परसेंट, हाई करते हो तो सिक्सटी परसेंट। मीन्स that कि आपको जब यहाँ से जो भी क्वालिटी को सिलेक्ट करोगे ऑटोमेटिकली ये आपको उसमें शो करता जाएगा। नेक्स्ट अगर आप वेरी हाई कर देते हो तो ये आपको एटी परसेंट ले जाता है और अगर आप इसको मैक्सिमम कर दोगे तो वो आपको हंड्रेड परसेंट ले जाएगा। हम यहाँ से इसको सिलेक्ट करते हैं हाई। हाई सिलेक्ट करने के बाद ये हो गया सिक्सटी परसेंट। इसके बाद हमारे पास नीचे और भी ऑप्शन आती है, प्रोग्रेसिव करना चाहते हो, ब्लर करना चाहते हो, ये आप अपने अकॉर्डिंगली उस नीड के इसको चेंज कर सकते हो। यहाँ से अगर आप इमेज का साइज भी इंक्रीज और डिक्रीज, मीन्स अगर आप उसकी विड्थ को, हाइट को, उसके परसेंटेज को इंक्रीज और डिक्रीज करना चाहते हो वो आप यहाँ से कर सकते हो। नेक्स्ट इन सब ऑप्शंस को क्रिएट करने के बाद हम क्या करते हैं, सेव के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे हम सेव के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे पास सेव ऑप्टिमाइज एज अ का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। यहाँ से हम क्या करेंगे, डेस्कटॉप पे जाएंगे, हम यहाँ से अपना पाथ को चूज करेंगे। पाथ को चूज करने के बाद यहाँ से हम उसका इसका नाम देंगे। फॉर एग्जाम्पल हम इसका नाम दे देते हैं सेव एज वेब। यहाँ से हम क्लिक करेंगे सेव के ऊपर और यहाँ पर अगर आप देखोगे सेव एज टाइप में आपको ऑटोमेटिकली उसने इमेज ओनली का एक्सटेंशन उठा लिया है। यहाँ से हम सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। अब हम देखेंगे ये जो हमारी फाइल जो है ये हमारी सेव हो चुकी है सेव एज अ वेब पे। तो आज के ट्यूटोरियल में हमने सीखा कि हम अपने आर्ट बोर्ड को फाइल में हम कैसे सेव एज अ वेब कर सकते हैं। Thank you.